रचना डिलीवरी के लिए अपने मायके आई हुई थी। महीने भर के बाद ही उसकी डिलीवरी होने वाली थी। उस समय उसका पति रौनक भी उसके पास आने वाला था। रचना के माता पिता ने अपने जीवन काल में कोई बचत वगैरह नहीं की थी। उनकी दो बेटियाँ ही थी और दोनों बेटियों की शादी करने के बाद वह निश्चिंत हो गए थे। उसके पापा ने थोड़े बहुत रुपए बैंक में रखे थे, जिससे कि थोड़ी बहुत आय हो जाती थी। लेकिन वह उनके खर्चे के लिए पर्याप्त नहीं था। तो दोनों बेटियों के पति उन्हें थोड़ा बहुत खर्च दे दिया करते थे, जिससे कि वह लोग आराम से रह रहे थे। रचना के माता पिता अपनी बड़ी बेटी के घर के बगल में ही किराए का फ्लैट लेकर रहते थे और रचना अपने पति के साथ इंदौर में रहती थी। डिलीवरी के लिए उसके पति ने उसे मायके पहुँचा दिया था। डिलीवरी के समय वह वहाँ आने वाला था, लेकिन संयोग कुछ ऐसा हुआ कि जिस दिन रचना को प्रसव पीड़ा शुरू हुई, उसी दिन जब रौनक उससे मिलने के लिए उसके पास आ रहा था, तभी उसका एक्सीडेंट हो गया। उसके पैर में भयंकर चोट लगी थी और वह बिस्तर पर आ गया था। ऐसे समय में वह अपने घर चला गया था, क्योंकि इंदौर में उसकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था। जब रचना की डिलीवरी हुई तो उसने एक प्यारे से बेटे को जन्म दिया। उस समय रौनक वीडियो कॉल पर ही अपने बेटे को देख पाया था। रचना को बड़ा बुरा लग रहा था कि ऐसे समय पर उसका पति उसके साथ नहीं है। दो दिनों के बाद अचानक से ही उसके नवजात बच्चे की तबीयत बिगड़ने लगी। उसे सांस लेने में दिक्कत होने लगी थी। जब तक वह लोग अस्पताल पहुँचते, तब तक वह बच्चा इस दुनिया से जा चुका था। रचना पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। वह फुट फुट कर रो पड़ी, लेकिन वो चाहे कितना भी रो लेती, उसके कलेजे का टुकड़ा लौट कर वापस आने वाला नहीं था। रचना की छह वर्षीय बेटी भी इस बात से अनजान थी। वह तो खुश थी कि उसका एक छोटा भाई आया है, लेकिन उसे यह नहीं पता था कि उसका छोटा भाई इस दुनिया से जा चुका है। रचना ने उसे बस यही बताया कि उसकी तबीयत खराब है और वह अस्पताल में है। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वह ऐसी दुखद खबर उसे कैसे बताए। लेकिन धीरे धीरे सच्चाई तो उसे बतानी ही थी, क्योंकि वह रोज उससे पूछती थी कि छोटू बेबी वापस कब आएगा। तब उसने एक दिन बता दिया कि छोटू बेबी भगवान के पास चला गया है। तब से उसकी बेटी गुमसुम सी हो गई थी। वह बार बार पूछती थी कि पापा यहाँ क्यों नहीं आए? हम पापा के पास कब जाएँगे? लेकिन रचना के पास इन सब बातों का कोई जवाब नहीं था, क्योंकि उसके दीदी और जीजा जी ने उसके मन में यह बात डाल दी थी कि ऐसे समय पर रौनक को यहाँ होना चाहिए था, लेकिन वह यहाँ पर नहीं आया। शुरुआत में तो रचना को लग रहा था कि उसका एक्सीडेंट हुआ है तो यहाँ पर कैसे आएगा, लेकिन फिर धीरे धीरे उसके मन में यह बात बैठ गई कि कैसा निष्ठुर बाप है यह, जो बेटे के गुजरने पर भी यहाँ पर नहीं आया। अगर वह चाहता तो कोई ना कोई उपाय करके मेरा सपोर्ट करने के लिए तो आ ही सकता था। लेकिन उसे नहीं पता था कि रौनक को कितनी ज़्यादा चोट लगी है, क्योंकि रौनक ने उसे बस इतना ही बताया था कि उसका एक्सीडेंट हुआ है और उसके पैर में थोड़ा फ्रैक्चर आ गया है। वह नहीं चाहता था कि उसकी पत्नी उसके लिए परेशान हो, क्योंकि ऐसे समय में वह खुद ही बहुत तकलीफ़ से गुजर रही थी, इसलिए उसने ज़्यादा कुछ नहीं बताया था। लेकिन यह बात रचना के मन में बैठ गई थी कि क्या वह ऐसी मुश्किल परिस्थिति में अपनी पत्नी के पास नहीं आ सकता था। धीरे धीरे उस बात को बीस दिन हो चुके थे। रौनक जब भी उसे फ़ोन करता था तो रचना रोने लगती थी। एक दिन उसकी दीदी ने गुस्से में कहा कि तुम मुझसे बात ही क्यों करती हो, उसे तो तुम्हारी कोई परवाह ही नहीं है। उसके पापा तो ज़्यादा कुछ नहीं बोलते थे, लेकिन उसकी माँ बोल पड़ी, सच में तुमने तो उससे लव मैरिज की थी ना।
तो क्या लव मैरिज करने वाले लोग ऐसे होते हैं जो मुश्किल समय में पत्नी का साथ छोड़कर भाग जाएँ? देखो, मुश्किल परिस्थिति में तो हमने ही तुम्हें संभाला है ना। उसके जीजा जी कहने लगे, और नहीं तो क्या, तुम्हारा नवजात बेटा इस दुनिया से चला गया, फिर भी तुम्हारा पति ये सब देखने तक नहीं आया, तुम अब उससे तलाक ले लो। उसके दीदी और जीजा जी दुख की इस घड़ी में उसे पति के खिलाफ भड़काने लगे। फिर उसने फैसला किया कि वो अपने पति के पास नहीं जाएगी। वैसे तो उसने यह फैसला मन ही मन कर लिया था। अब वह अपने पति से ज़्यादा बातचीत भी नहीं करती थी। उसके पति को लग रहा था कि वह अभी दुख में है, इसीलिए ज़्यादा बातें नहीं कर रही है। धीरे धीरे उसे मायके में रहते हुए दो महीने बीत चुके थे। अब उसकी माँ ने एक दिन उससे कहा कि देखो, अब तो तुम अपने पति के पास जाओगी नहीं, सारी ज़िंदगी तुम्हें यही रहना है तो तुम कोई जॉब वगैरह देखना शुरू कर दो, क्योंकि अब मैं तुम्हारा और तुम्हारी बेटी का खर्च नहीं उठा सकती। यह सुनकर वह हैरान ही रह गई। दीदी और जीजा जी से तो उसे कोई उम्मीद ही नहीं थी, क्योंकि उनकी गृहस्थी तो पूरी तरह से अलग ही थी। फिर भी उसने अपनी दीदी से इस बारे में बात की तो वह कहने लगी कि मम्मी सही तो कहती है, वह तुम्हारा खर्च कब तक उठाएँगी? रचना काफ़ी देर तक के लिए उदास हो गई थी, क्योंकि इसी महीने उसकी बेटी की फ़ीस भी भरनी थी और उसे भी डॉक्टर से दिखाने के लिए जाना था और उसकी माँ बिल्कुल भी रुपए नहीं दे रही थी। तब उसने कुछ सोचते हुए अपने पति को मैसेज किया कि यहाँ पर मुझे रुपयों की दिक्कत हो रही है। उसके पति ने तुरंत ही उसके अकाउंट में रुपए ट्रांसफ़र कर दिए। वैसे भी पहले भी वह अपने सास ससुर का खर्च उठाता ही था तो पहले की तरह ही उसने हर महीने रुपए भेजने जारी ही रखे थे। अब रचना को थोड़ी थोड़ी ग्लानि महसूस होने लगी थी। वह सोच में पड़ गई कि मैं इनसे मन ही मन इतना नाराज़ हूँ, इनसे ठीक से बात भी नहीं करती हूँ, फिर भी इन्होंने मेरे एक बार कहने पर ही रुपए भेज दिए। मेरी माँ जो आज मेरा खर्च उठाने से मना कर रही है, कई सालों से मेरे पति इन लोगों का खर्च उठा रहे थे। तब मेरी इस माँ ने कुछ नहीं कहा और आज मैं माँ के पास दो महीने क्या रही, मैं इन्हें भारी लगने लगी। उसकी आँखों से आँसू बहने लगे और वह सोचने पर मजबूर हो गई कि उसके पति गलत नहीं है, बल्कि हालात गलत थे। अब उसे वहाँ पर घुटन सी महसूस होने लगी। उसने अपनी माँ और दीदी जीजा जी से बात की कि अब मुझे रौनक के पास वापस चले जाना चाहिए, क्योंकि उनका पैर भी अब ठीक हो गया है और वह घर वापस आ गए हैं। तब सभी लोग उस पर ही चिल्लाने लगे कि हमने मुश्किल वक्त में तुम्हारा साथ दिया और अब तुम अपने पति के पास जाना चाहती हो। तुम्हें ऐसे इंसान से तलाक ले लेना चाहिए। लेकिन रचना समझ चुकी थी कि मुश्किल परिस्थिति में भी पति ने उसका साथ नहीं छोड़ा था, बल्कि उसने ही पति से दूरी बना ली थी। अब ऐसे हालात में जब उसका एक्सीडेंट हो गया था तो वह आ भी कैसे सकता था, और कोई सपोर्ट था नहीं तो वह क्या करता। वैसे भी रचना कहीं किसी और के घर में तो नहीं थी, अपने मायके में ही थी, तो फिर पति को भी उसकी चिंता करने की क्या जरूरत थी, क्योंकि मायके से बढ़कर एक लड़की के लिए और कौन सी सुरक्षित जगह होती है। लेकिन आज रचना को समझ में आ रहा था कि मायके में भी उसका स्थान तब तक ही है जब तक कि वह रुपए देती रहे, और वह रुपए भी उसका पति ही कमाकर भेजता था। खैर, अब उसे समझ में आ चुका था उसने अपनी माँ से बस एक ही सवाल किया कि अगर मैं अपने पति से तलाक ले लेती हूँ तो वह तो मुझसे दूर हो जाएँगे, फिर हमारी ज़िम्मेदारी कौन उठाएगा? तब उसकी माँ उसे समझाते हुए बोली कि तुझे gujare bhatte के रूप में जो रुपए मिलेंगे, उससे हमारा गुजारा आराम से हो जाएगा, लेकिन तू पहले उससे तलाक तो ले। यह सब सुनकर उसके पैरों तले ज़मीन खिसक गई थी। फिर रचना ने किसी की नहीं सुनी और उसने अपने पति को मैसेज करके कहा कि मुझे तुम्हारे पास आना है। अगले दिन ही उसका पति उसे लेने के लिए पहुँच गया था। रचना अपनी बेटी का सामान पैक करके पहले से ही तैयार थी। पति के आते ही वह अपनी माँ को बताकर पति के साथ घर से निकल गई थी। उसका मन थोड़ा भारी भारी सा था। इतने दिनों की दूरी ने उन दोनों के रिश्तों में एक बर्फ़ सी जमा दी थी। इधर रौनक को भी थोड़ा ग्लानि भाव महसूस हो रहा था कि बुरे वक्त में अपनी पत्नी के साथ नहीं था। घर पहुँचते ही उसने सबसे पहले सबके लिए खाना बनाया। खाना खाने के बाद उसकी बेटी सो गई। आज वो बहुत खुश थी क्योंकि वह कई महीनों के बाद अपने पिता से मिली थी। बाप बेटी के प्यार को देखकर रचना को कहीं ना कहीं बुरा लग रहा था और वह यह सोच रही थी कि अगर मैंने इनसे तलाक ले लिया होता तो अपनी बेटी से पिता का प्यार भी हमेशा हमेशा के लिए छीन लिया होता। उसके मन में सुकून महसूस हो रहा था कि उसकी बेटी उसके इस फैसले से खुश है। जब उसकी बेटी सो गई तो एकांत में रौनक ने उसके सामने हाथ जोड़ते हुए कहा, मुझे माफ़ कर देना, बुरे वक्त में मैं तुम्हारे साथ नहीं था। अगर मेरा एक्सीडेंट ना हुआ होता तो मैं तुम्हें एक दिन के लिए भी अकेला नहीं छोड़ता। रचना की आँखें भर आई। उसने अपने पति की हथेली थामते हुए कहा कि मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हें गलत समझ रही थी। रिश्तों के बीच थोड़ी गलतफहमी आ गई थी, लेकिन आज मैं समझ गई हूँ कि तुमसे बढ़कर मेरे लिए कोई नहीं है। इतना कहकर वो अपने पति के गले से लग गई। दोनों एक दूसरे की बाहों में पिघलने लगे थे और उनके रिश्ते की एक नई शुरुआत हो चुकी थी। दो सालों के बाद उसने फिर से एक प्यारे से बेटे को जन्म दिया। इस बार सब कुछ अच्छा था और दोनों पति पत्नी मिलकर अपनी छोटी सी दुनिया में अपने बच्चों की परवरिश बड़े प्यार से कर रहे थे। रचना का पति अभी भी अपने सास ससुर को खर्च के लिए रुपए भेजता था। रचना भी अपना फ़र्ज़ निभाने से पीछे नहीं हटी थी, लेकिन मुश्किल वक्त में उसे इतना तो समझ में आ गया था कि कौन सच में उससे प्यार करता है। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए Katha Sanchay चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल का ऑप्शन ज़रूर दबाइए और Katha Sanchay की नई कहानी तुरंत पाइए। धन्यवाद।